हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ स्लिट का एक डिज़ाइन लेकर आई हूँ, यानी कि चाक पे हम एक डिज़ाइन बनाएंगे। वैसे नॉर्मली हम यहाँ पे पाइपिंग लगाते हैं, वो भी ओनली स्लिट्स के ऊपर, लेकिन आज पूरे घेरे में एक साथ लेस का ये डिज़ाइन बनाकर रेडी करेंगे। तो यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले हमने मार्किंग कर लेनी है। जितना घेरा आपने फोल्ड करना है नीचे से और साइड से, सारे पे निशान लगा लेने हैं। तो मैं आपको इस तरह दिखा देती हूँ, आपने ऐसे निशान लगाने हैं पूरे घेरे के और स्लिट्स के निशान लगाकर इस तरह रेडी कर लीजिए। इसके बाद हम इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करेंगे। यहाँ पे आप पाइपिंग का यूज़ कर सकते हैं, लेस किसी भी डिज़ाइन की ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक ये डोरी वाली लेस आती है उसको यूज़ करूँगी और इसे यूज़ करके बहुत ही सुंदर ये डिज़ाइन बनाकर रेडी करेंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे लेस को एक किनारे से ले लेते हैं। यहाँ पे एक किनारे को मैंने थोड़ा सा कट कर लिया है, ऊपर की तरफ बढ़ा लिया है, ये हमारा बाहर की तरफ आएगा और लेस हमने उल्टी रख के लगानी है। यहाँ पे कई लोगों को प्रॉब्लम आ जाती है कि वो सीधी रख के लगा देते हैं लेस को, लेकिन जब टर्न करते हैं तो वो उल्टी हो जाती है। अभी हम लेस को उल्टा रखेंगे और उल्टा रखते हुए इसके ऊपर एक सिलाई लगाएंगे बिल्कुल किनारे पे। अब आपने जितनी लेस बाहर की तरफ दिखानी है उतनी के ऊपर सिलाई लगाइए, बाकी की अंदर रखिए। अंदर रखी हुई सिलाई की होगी जो वो हमारी गुम हो जाएगी और जो सिलाई हम बाहर की तरफ रख रहे हैं वो हमारी दिखेगी। मैं यहाँ पे पूरे ये जो कर्व्स हैं बने हुए पूरे दिखाऊंगी, तो इसलिए मैं यहाँ पे किनारे पे सिलाई लगा रही हूँ। यहाँ पे हमने इसको कट नहीं करना है, पूरे घेरे में एक ही बार में लगाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे कॉर्नर पे आ गए हैं, इसको टर्न कर लेंगे। टर्न करते हुए सीधे घेरे पे इस तरह सिलाई लगा लेते हैं। ये जो तरीका है पूरे घेरे में एक साथ लगाने का बिना कट के, ये बहुत ही अच्छा और फिनिशिंग वाला होता है, क्योंकि जब हम लेस को बार बार काट के जोड़ते हैं तो उसमें जॉइंट भी आ जाता है और यहाँ पे फिनिशिंग भी नहीं आती है। तो यहाँ पे हम इसको इस तरह सिलकर रेडी कर लेते हैं ऊपर तक। जब आपने एंड पे जाना है, जब आपने टॉप पे जाना है, तो एक चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पे लेस का फिर वैसे ही कॉर्नर बनाएंगे जैसे हमने शुरू में बनाया था। इसको हम इस तरह स्टिच कर लेते हैं 1 से 2 बार। तो लीजिए, ये सिलाई हमारी लग चुकी है। अब हमने स्लिट्स को अंडरग्राउंड करना है और घेरे को भी। अब हम पहले स्लिट्स को कर लेते हैं, उसके बाद घेरे को कर लेते हैं। इस तरह हम इसके ऊपर फोल्ड करते हुए जितनी आपने लेस शो करनी है उसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे मैं ये कर्व्स दिखाऊंगी, तो यहाँ इसको हम दिखाते हुए अच्छी तरह फोल्ड करते हुए टॉप तक एक सिलाई लगा लेते हैं। ऐसे ही हमने दूसरी स्लिट फोल्ड कर लेनी है और ऐसे ही हम घेरा फोल्ड कर लेंगे। आप एक चीज़ का ध्यान रखिए कि जो लेस है वो उल्टी होनी चाहिए जब आप लगा रहे हो, और जो स्लिट्स में आपने कपड़ा छोड़ा है मार्जिन के लिए वो कम से कम 2 इंच होना चाहिए।
क्योंकि अगर 2 इंच का मार्जिन होगा तभी ये अच्छी से फोल्ड हो पाएगा। अब नीचे की तरफ भी हम इसको इस तरह फोल्ड कर लेते हैं। उसके बाद इसके ऊपर आप सिलाई लगाइए या फिर तुरपाई कीजिए, वो आपकी मर्जी है। इस तरह बनकर ये घेरा रेडी हो जाएगा। आगे और पीछे दोनों साइड ये घेरा हम बनाएंगे। अब हमने इसको उल्टा करना है, यानी कि पलटी करना है। अब लेस को हम इस तरह बाहर की तरफ निकालते हुए पट्टी को अंदर की तरफ पलटी कर देंगे और एक फिनिशिंग की सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे कॉर्नर को आपने अच्छी तरह बाहर निकाल कर दबाव की सिलाई लगानी है। ये जो दबाव की सिलाई है इसको लगाने से लेस हमारी अच्छी तरह सेट हो जाएगी और बहुत ही सुंदर लगेगी देखने में। तो यकीन मानिए ये जो डिज़ाइन बना है सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया है। और नॉर्मली वैसे मैं इसी तरह लगाती हूँ लेस अपने घेरे में, आप भी इसी तरह लगाकर एक बार देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो इसको एंड तक लगाकर फिनिश कर लेते हैं और फिर मैं आपको दिखाती हूँ ये कैसा बना है। तो लीजिए ये घेरा हमारा बनकर तैयार हो गया है। ऊपर से मैं दिखा रही हूँ आपको। अब हम इस तरह नीचे की तरफ आ रहे हैं तो इसको मैं पलटी करके दिखाती हूँ। इसको हमने तुरपाई कर लिया है। जो हमारा घेरा है उसको हमने तुरपाई करके रेडी किया है और इसकी फिनिशिंग देखिए कितनी बढ़िया आई है। और दोनों साइड हमने आगे और पीछे दोनों साइड ऐसे लगाकर रेडी किया है। आपको ये वीडियो कैसा लगा है आप हमें बताइएगा ज़रूर। अगर आप भी इसी तरह लेस या फिर पाइपिंग अटैच करते हैं तो हमें कमेंट करके बताइए। अगर आप नहीं करते थे और अभी आपको ये पसंद आई है तो भी आप कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम किसी नए वीडियो के साथ मिलेंगे, नए डिज़ाइन के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें मैसेज कीजिए, हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। Thank you for watching this video.